नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Noise ColorFit Icon Buzz smart watch जो हाल ही में लॉन्च हुई है अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे और आपको मिलती है थ्री फोर डबल नाइन में। और इसकी जो प्राइस है ये लॉन्च प्राइस है, प्राइस कम ज्यादा भी हो सकती है। खास बात इसकी ये है, इसमें आपको मिलता है ब्लूटूथ कॉलिंग का फंक्शन, तो आप इस वॉच से कॉल को कर भी सकते हो और कॉल को रिसीव भी कर सकते हो। बात करेंगे दूसरे स्पेक्स की, तो इसमें है वन पॉइंट सिक्स नाइन इंच का T F T display, calling function, seven day battery life. लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करते हो तो आपको दो दिन का बैटरी बैकअप मिल सकता है मैक्सिमम। इसके अलावा इसमें है S P O two, twenty four by seven heart rate measurement है और है मल्टी स्पोर्ट्स मोड। लेकिन कुछ चीजें हैं, कुछ फीचर्स है जो मिसिंग है, जो होने चाहिए थे, लेकिन इस वॉच में आपको देखने नहीं मिलेंगे। वो हम बात करेंगे Unboxing करने के बाद। तो हम इसका करने वाले हैं फुल सेटअप, लेकिन सबसे पहले हम करेंगे इसकी Unboxing. दोस्तों तो इतनी चीजें आपको मिलती है बॉक्स के अंदर। ये है वारंटी कार्ड, इस पे एक वेबसाइट दी गई है, उस वेबसाइट पे जाकर आपको इसकी वारंटी को एक्टिवेट करना है। वो कैसे करना है मैं आपको बताऊंगा बाद में। है स्टिकर्स और ये है यूजर मैनुअल, स्मार्ट वॉच और चार्जर। बात करते हैं चार्जिंग केबल की, तो आपको इस तरीके से चार्ज करना है और आप चार्ज करने के लिए पांच वोल्ट, दस वोल्ट या फिर पंद्रह वोल्ट का जो अडाप्टर है, चार्जिंग अडाप्टर, उसका यूज कर सकते हो। फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे दो घंटे और आपको बैटरी बैकअप मिलेगा सात दिन का। लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करते हो तो आपको मिलेगा मैक्सिमम दो दिन का बैटरी बैकअप। इसके अलावा जब भी आप पहली बार इसे यूज करोगे Unboxing करने के बाद, तो आपको इसे फुल चार्ज करना ही है, उसके बाद ही आपको इस वॉच को यूज करना है। दोस्तों बात करते हैं वॉच के Physical Overview की, तो ये है one point six nine inch का टी एफ टी डिस्प्ले। इसके अलावा इसमें प्री अप्लाइड स्क्रीन गार्ड आपको देखने मिलता है। बटन दिया गया एक जिसके जरिए आप बैक जा सकते हो या फिर लॉक अनलॉक कर सकते हो। नॉइस की ब्रांडिंग आपको देखने मिलेगी। स्ट्रैप दिए गए सिलिकॉन के, लेकिन स्ट्रैप जो है वो मुझे लगता है डस्ट को अट्रैक्ट करते हैं, तो आपको डस्ट देखने मिलेगी यहाँ पे। बैक की बात करेंगे तो बैक में है हार्ट रेट और S P O two sensor, charging slot और ये I P sixty seven है, वाटरप्रूफ। इसके अलावा आप इन स्ट्रैप्स को रिमूव भी कर सकते हो। रिमूव करने के लिए आपको जो पिन है, इस पिन को नीचे की ओर खींचना है और इसे रिमूव करना है इस तरीके से। और इंसर्ट करने के लिए पहले नीचे की ओर इंसर्ट करना है, फिर ऊपर में अलाइन करके पिन को खींचना है नीचे और फिर ऊपर भी इंसर्ट कर देना है पिन को इस तरीके से। और यहाँ पे आपको मिलेंगे माइक और स्पीकर। तो ये है माइक, एक माइक दिया गया है और ये है स्पीकर जो कॉलिंग के लिए काम आएगा। दोस्तों वॉच को स्विच ऑन करने के लिए आपको इस बटन पे लॉन्ग प्रेस करके रखना है और जब लोगो आएगा तब उंगली छोड़ देनी है। वॉच स्विच ऑन हो चुकी है। अब हम इसे करेंगे पेयर अपने फोन के साथ। दोस्तों वॉच को फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है नॉइस फिट ट्रैक। इस ऐप को आप डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद आपको इसे ओपन करना है।
आपका gender, birth date, height, weight आप चेंज कर सकते हो। फिर आपको टिक पे टैप करना है और करना है अलाउ, और लिखा हुआ है ऊपर में टू ऐड, आपको इस पे टैप करना है। वाइल यूजिंग the app आपको इंश्योर करना है कि जो ब्लूटूथ है वो ऑन होना चाहिए। अगर ये ऑफ है तो पहले ऑन कीजिए, बाद में यहाँ पे इसे सर्च करना है, आपको मिलेगा आइकन बस, आपको इस पे टैप करना है। और फिर अगर आप इस पर टैप करोगे दूसरे टैप पे तो आप देखोगे ये कनेक्टेड हो रहा है, not connected आ रहा है, आपको वेट करना है, कनेक्ट होगा। और ये कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे लिखा है Pairing सक्सेस हुर्रे। और फिर आपको यहाँ पे स्टार्ट करना है, कुछ आपको गाइड मिलेंगे किस तरीके से आपको स्वाइप अप करना है, क्या फंक्शन आपको मिलते हैं स्वाइप अप करके, स्वाइप डाउन करके, इस तरीके से आप देख सकते हो। दोस्तों कॉलिंग फंक्शन को इनेबल करने के लिए आपको एक सेटिंग्स को ऑन करना पड़ता है, आपको जाना पड़ता है ब्लूटूथ की सेटिंग्स में और आपको यहाँ पे मिलेगा आइकन बज, ये रहा आइकन बज फोन, ठीक है। आपको इस पर टैप करना है और यहाँ से पेयर करना है। उसके बाद ही आप कॉलिंग के फंक्शन को यूज कर सकते हो। आपको करना है पेयर और फिर देखोगे आप लिखा हुआ है कनेक्टेड फॉर कॉल्स, तो मतलब आप अब कॉल्स का यूज कर सकते हो अपनी वॉच में। तो सबसे पहला जो इसमें ऑप्शन है बैटरी परसेंट, यहाँ पे आपको शो करता है, आप यहाँ से उसे अनपेयर कर सकते हो। फिर है वॉच फेस, तो आपको अगर वॉच फेस को डाउनलोड करना हुआ तो आप यहाँ पे टैप करके डाउनलोड कर सकते हो। डायरेक्टली आप इस पे टैप करके चेंज कर सकते हो। अगर मैंने इस पे टैप किया है तो ये चेंज हो जाएगा, आप देख सकते हो वॉच में ये वाला सिलेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको और कई सारे डाउनलोड करने हुए तो इसमें one thirty plus watch face आपको मिल जाते हैं, तो आपको मोर वॉच फेस पे टैप करना है। लेकिन एक चीज इसमें मिसिंग है कि आप अपनी खुद की फोटो इसमें सेट नहीं कर सकते, तो ये फीचर होना चाहिए था, लेकिन ऐसा फीचर इसमें नहीं दिया गया है। तो यहाँ पे आपको मिलेंगे वॉच फेसेस, आप डाउनलोड कर सकते हो इन्हें। तो मान लो मुझे ये वाला अप्लाई करना है तो मैं इस पे टैप करूंगा, करूंगा डाउनलोड। दोस्तों वॉच फेस अप्लाई हो चुका है, आप देख सकते हो ये वाला हमने डाउनलोड किया था और ये अप्लाई हो चुका है वॉच फेस पे। इस तरीके से आप इन्हें अप्लाई कर सकते हो और डाउनलोड भी कर सकते हो। अब आगे है Notifications, तो अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपको अगर कॉल के और मैसेज के नोटिफिकेशन देखने हुए किसी भी ऐप के, तो आपको इन्हें अलाउ करना है। इस पर टैप कीजिए, अलाउ कीजिए, अलाउ कीजिए, अलाउ कीजिए। परमिशंस अलाउ करोगे तभी कॉल्स और मैसेज शो करेंगे। मैसेज के लिए भी अलाउ कीजिए और जो ऐप्स है उनके लिए भी आपको करना पड़ेगा इनेबल। और ये जो ऐप है नॉइस फिट ट्रैक, आपको इसे इनेबल करना है, अलाउ कीजिए, बैक आइए। और जिन किसी ऐप्स की आपको नोटिफिकेशन देखनी है आपकी वॉच में, आपको उन ऐप्स को इनेबल करना है। तो मैं व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और मैसेज को करूंगा। सभी ऐप्स को अगर आप इनेबल करोगे तो स्मार्ट वॉच की बैटरी ज्यादा यूज होगी। अगर आप अदर्स करोगे इसका मतलब है कि आपने सभी ऐप्स को इनेबल कर दिया है, तो सभी ऐप्स की नोटिफिकेशन आपको अपनी वॉच में मिलेगी। अगर आपको करना हो तो आप कर सकते हो, लेकिन बैटरी उससे ज्यादा यूज होती है। दोस्तों अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा और किस तरीके से आप उसे रिसीव कर सकते हो।
तो कॉल आ चुका है, आप देख सकते हो रिंग जा रही है। हालांकि रिंग को आप ऑफ नहीं कर सकते जब तक कि आप एंड नहीं करोगे। अगर आपका फोन साइलेंट पे भी होगा फिर भी रिंग इसमें बजेगी ही। हालांकि आप कट कर सकते हो, रिसीव कर सकते हो, और रिसीव जैसे आप करोगे तो आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन। म्यूट करने का ऑप्शन, तो आप कॉल को म्यूट कर सकते हो, सामने वाले को आपकी आवाज नहीं जाएगी। इसके अलावा आप कॉल को ट्रांसफर कर सकते हो फोन में, तो आप अगर इस पर टैप करोगे तो जो कॉल है अब फोन में ट्रांसफर हो चुका है, तो अब आप फोन पे बात कर सकते हो। लेकिन वापस आपको वॉच पे आना है कॉल के लिए, तो इस पर टैप कीजिए। अब जो कॉल है वापस वॉच पे आ चुका है और आप देख सकते हो साउंड यहाँ से आ रही है, मतलब क्योंकि इसमें स्पीकर है और माइक भी है, तो आप कॉल को रिसीव कर सकते हो, बात कर सकते हो अपनी वॉच से ही। और ये है वॉल्यूम के लिए, तो आप वॉल्यूम को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। वॉल्यूम ठीक ठाक है, लेकिन अगर आप क्राउडी प्लेस पे हो तो ये वॉल्यूम कम लगेगा आपको कॉलिंग के दौरान। और आप यहाँ से उसे कट कर सकते हो, तो कट करिए और कट हो जाएगा। दोस्तों आप देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप मैसेज आता है तो किस तरीके से शो करेगा। डिस्प्ले ऑफ है इसका, लेकिन जब मैसेज आता है डिस्प्ले ऑन हो जाता है, आप देख सकते हो। और ये मैसेज आपको शो करता है यहाँ पे व्हाट्सएप, और क्या मैसेज है आप रीड कर सकते हो, कौन से कॉन्टैक्ट से आया हुआ है। अगर आपने इसे देखना मिस कर दिया तो आपको स्वाइप डाउन करना है और ये रहा लेटेस्ट मैसेज, आपको इस पर टैप करना है और ये है लेटेस्ट मैसेज। आप इसमें देखोगे इमोजी सपोर्ट नहीं करता और जो हिंदी फॉन्ट है वो थोड़े थोड़े सपोर्ट करते हैं। और आप बैक जाओगे तो सभी मैसेज को आप एक साथ यहाँ से डिलीट कर सकते हो। यहाँ पे आप एक साथ आठ मैसेज को रीड कर सकते हो, आठ से ज्यादा मैसेज रीड नहीं कर सकते। दोस्तों आप देखते हैं अगर आपको कोई भी एस एम एस आता है तो किस तरीके से शो करेगा। डिस्प्ले ऑफ है, अब डिस्प्ले ऑन हो चुका है, ऑफिस कॉन्टैक्ट से आया हुआ है, कौन से ऐप से, क्या टेक्स्ट है आप देख सकते हो। और अगर आपने मिस कर दिया तो जैसे मैंने आपको बताया आपको स्वाइप डाउन करना है होम पेज पे और आप अपने मैसेज यहाँ पे देख सकते हो। और किसी को पढ़ना हुआ डिटेल में तो उस पर टैप कीजिए और आप उसे रीड भी कर सकते हो। बैक आइए इस तरीके से, और सभी को अगर डिलीट करना हुआ तो आपको नीचे आना है और ये रहा डिलीट का ऑप्शन, आप यहाँ से उसे डिलीट कर सकते हो सभी को एक साथ। फिर इसके आगे है अलार्म्स का ऑप्शन, तो आप एक साथ यहाँ पे तीन अलार्म्स को सेट कर सकते हो। आपको टैप करना है, टाइम सेट करना है, our, minute और जो डे है वो सिलेक्ट करना है, सेव करना है और आप यहाँ से इसे ऑन ऑफ कर सकते हो इस तरीके से। वॉच में से आप इसे ऑन या ऑफ नहीं कर सकते, इसे एडिट भी नहीं कर सकते। अलार्म को सेट करने के लिए, ऑन ऑफ करने के लिए आपको ऐप में ही आना पड़ेगा। वॉच में ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है, वॉच में आप केवल देख सकते हो। फिर इसके आगे है शटर का ऑप्शन, तो आप यहाँ पे शटर ओपन कर सकते हो और आपके वॉच में शटर ओपन होगा। आप टैप करके या फिर शेक करके कैमरा से फोटोज को कैप्चर कर सकते हो।
टॉर्च यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो, कैमरा को यहाँ से रोटेट कर सकते हो। आगे है फेवरेट कॉन्टैक्ट्स, तो आपको कॉलिंग करना है तो आप एक साथ अपनी वॉच में आठ कॉन्टैक्ट को सेव करके रख सकते हो। तो आपको फेवरेट कॉन्टैक्ट्स पे टैप करना है, ऐड करना है और आप जो भी कॉन्टैक्ट्स को ऐड करना चाहते हो आपको उन्हें यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो आपको टैप करना है, टैप कीजिए उस नंबर पे, तो आपको कॉन्टैक्ट्स पे टैप करना पड़ता है इस तरीके से और जो कॉन्टैक्ट है वो सिलेक्ट हो जाता है, टिक आपको मिलेगी देखने, और आप एक साथ आठ ही कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट कर सकते हो। फिर आपको करना है डन, और आप इन कॉन्टैक्ट्स को ऊपर नीचे भी कर सकते हो। तो आपको जो थ्री बार है उस पर लॉन्ग टैप करना है और ड्रैग करना है इस तरीके से, आप इन्हें ऊपर नीचे भी कर सकते हो। और अगर आपको इन्हें एडिट करना हुआ तो आपको करना है एडिट ऑल पे टैप, और मान लो आपको किसी कॉन्टैक्ट को करना है डिसलेक्ट, तो मान लो मुझे इसे निकालना है तो इस पर टैप कीजिए, डिसलेक्ट हो जाएगा। और आपको इसे ऐड करना है तो इस पर टैप कीजिए, ये ऐड हो जाएगा और आपको करना है डन। इस तरीके से आप अपने फेवरेट कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर सकते हो। फिर आपको करना है लास्ट में डन। फिर अपलोड हो जाने के बाद जैसे आप बैक जाओगे तो आपको मिलेगा अदर्स का ऑप्शन। तो इसमें है पहला ऑप्शन फाइंड डिवाइस का, तो इससे आप अपनी वॉच को वाइब्रेट कर सकते हो, डिस्प्ले उसका ऑन कर सकते हो। आप देख सकते हो इस तरीके से वाइब्रेट होती है, डिस्प्ले ऑन हो जाता है वॉच का। फिर आगे है टाइम फॉर्मेट, तो आप ट्वेल्व our या फिर ट्वेंटी फोर आवर फॉर्मेट में टाइम को डिस्प्ले कर सकते हो अपनी वॉच में। आगे यूनिट सिस्टम, जो आपको मैट्रिक रखना है। फिर आगे है do not disturb का मोड, अगर आप इसे ऑन करना चाहते हो तो आपको टाइम सेट करना पड़ता है, कौन से टाइम से लेकर कौन से टाइम के बीच में आपको इसे यूज करना है। अगर आप इसे यूज करोगे तो कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगी आपकी वॉच में। आगे है रिमाइंडर्स टू मूव, इसे कहते हैं आइडल अलर्ट या फिर सेडेंटरी अलर्ट। तो अगर आप एक घंटे के लिए बिना किसी एक्टिविटी के बैठे हुए हो ऐसे ही, तो आपको एक्टिविटी करने के लिए रिमाइंडर आता है, तो आपको इसे ऑन करना है। बाय डिफॉल्ट इसका टाइम है सुबह से दस बजे से लेकर रात के दस बजे तक। फिर ये है कंटिन्यूअस हार्ट रेट डिटेक्शन, तो अगर आपको हार्ट रेट को ट्वेंटी फोर बाय सेवन पे रखना है, ऑटोमेटिक मेजर करना है, तो आपको इसे ऑन करना है। लेकिन अगर आप इसे ऑन करते हो तो बैटरी ज्यादा यूज होती है, इसलिए मैं चाहूंगा कि आप इसे ऑफ ही रखो और जब चाहे तब आप अपनी वॉच में जाकर उससे मेजर कर सकते हो हार्ट रेट को। फिर है कंट्रोल फॉर म्यूजिक, अगर आपको म्यूजिक को कंट्रोल करना हो अपने वॉच से तो आपको इसे ऑन करना है। लैंग्वेज आपको इंग्लिश रखनी है। स्क्रीन टाइम आउट, कितने टाइम के लिए आपको स्क्रीन को ऑन रखना है, तो आपको मैक्सिमम मिलता है ट्वेंटी सेकंड का ऑप्शन, तो हम करेंगे ट्वेंटी सेकंड, फिर करेंगे डन। और होता है रिसेट का ऑप्शन, तो रिसेट आप यहाँ से कर सकते हो। फिर है क्विक व्यू का ऑप्शन, अगर आप अपनी वॉच को ऊपर उठाते हो डिस्प्ले इसका ऑन हो जाएगा, आप देख सकते हो। मान लो ऑफ है और मैं अगर इसे उठाऊंगा इस तरीके से डिस्प्ले ऑन हो जाता है, तो इसे कहते हैं क्विक व्यू। आप टाइम के हिसाब से भी इसे यूज कर सकते हो या फिर ऑल डे भी यूज कर सकते हो। फिर आगे है वेदर का ऑप्शन, तो आप वेदर को इनेबल कर सकते हो, हर एक घंटे वेदर अपडेट होता रहता है। सात दिन का वेदर आप चेक कर सकते हो अपनी वॉच में। और आपको जो सिस्टम है सेल्सियस रखना है। सिटी आपको सर्च करनी है अपनी, मान लो आपकी अगर मुंबई है तो मुंबई सर्च करिए, आपको सिलेक्ट करना है और मुंबई का जो वेदर होगा वो शो करेगा आपकी वॉच में। फिर बैक आने के बाद आप जो अपडेट है यहाँ से कर सकते हो। रिसेंटली एक अपडेट आया था इस वॉच में, तो मैंने अपडेट कर लिया है। अगर आपकी वॉच में भी आता है इस ऐप में अपडेट तो आप अपडेट कर सकते हो।
दोस्तों बात करते हैं प्रोफाइल टैब की, जिसमें है प्रोफाइल का ऑप्शन। इस पर अगर आप टैप करोगे तो आप यहाँ से हाइट, वेट और जो स्टेप लेंथ है उसे चेंज कर सकते हो जब चाहे तब। इसके अलावा है गोल का ऑप्शन, तो आपको रोजाना कितने स्टेप चलने हैं आप यहाँ से उसे चेंज कर सकते हो। और बाद में आपको मिलता है सबसे पहले होम पेज का ये ऑप्शन, जिसमें है एक्टिविटी प्लस वाइटल्स, मतलब आपने कौन सी एक्टिविटी की है और आपके वाइटल्स कितने हैं, कैसे हैं, हार्ट रेट, S P O two यहाँ पे शो करता है। और ये होता है डेली डेटा, मतलब हर रोज ये अपडेट होता है। तो जो आप ये देख रहे हो ये है आज का डेटा, आप आज कितने स्टेप्स चले हो, कितना डिस्टेंस आपने कवर किया है, कितनी किलो कैलोरी बर्न की है, कितने मिनट आप एक्टिव थे आज, ये शो करता है। अगर आप इस पर टैप करोगे तो आप डिटेल में चेक कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर डेट का डेटा चेक करना हुआ तो आपको कैलेंडर के आइकन पर टैप करना है और मान लो आपको छह तारीख का करना है तो इस पर टैप करिए। इस तरीके से आप डे वाइज चेक कर सकते हो अपने स्टेप्स को। फिर आगे है स्लीप का डेटा, तो आपने अगर सोते हुए घड़ी को पहना होगा, स्मार्ट वॉच को पहना होगा, तो आपको पता चलेगा आप कितने घंटे कितने मिनट के लिए सोए थे। इसके अलावा आपकी डीप स्लीप, लाइट स्लीप कितने घंटे के लिए थी, आपका स्लीप क्वालिटी स्कोर कितना था। और ये है आज का। अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर डेट का देखना हुआ तो आपको इस पे टैप करना है और आप किसी भी डेट का जो स्लीप डेटा है वो चेक कर सकते हो। इसके बाद है हार्ट रेट का ऑप्शन, तो आपने लास्ट टाइम कितना मेजर किया था, कितने बजे मेजर किया था, यहाँ पे शो करता है, कौन से हार्ट रेट जोन में था। अगर आप इस पे टैप करोगे तो लास्ट सेवन टाइम आपने जो मेजर किए थे वो यहाँ पे शो करते हैं। आप अगर उन पे टैप करोगे तो कितने तारीख को कितने बजे आपने मेजर किया था, कितना रिजल्ट आया था, यहाँ पे शो करता है। इसके अलावा आप यहाँ से भी मेजर का कमांड दे सकते हो। इसके बाद अगर आप इस पे टैप करोगे कैलेंडर पे तो आपने अब तक जितने भी हार्ट रेट मेजर किए हैं शो करता है डिटेल में, कितने तारीख को कितने बजे मेजर किया था, आप यहाँ पे डिटेल में चेक कर सकते हो। फिर बाद में होता है S P O two blood oxygen, तो आपने लास्ट टाइम कितना मेजर किया था, कितनी तारीख को कितने बजे मेजर किया था। अगर आप इस पर टैप करोगे तो आप लास्ट सेवन टाइम का जो ट्रेंड है चेक कर सकते हो। उस पर टैप करके कितनी तारीख को कितने बजे आपने मेजर किया था, कितना रिजल्ट आया था। और अगर आप इस पर टैप करोगे कैलेंडर पे तो आपने अब तक जितने भी मेजर किए हैं यहाँ पे शो करता है डेट और टाइम के साथ, और आप यहाँ से भी मेजर का कमांड दे सकते हो अपनी वॉच में। और आगे है आउटडोर रनिंग, तो अगर आपको अपने फोन के साथ रनिंग करना हुआ जिसमें जी पी एस अवेलेबल होगा आपके फोन में, तो आपको ये ऑप्शन का यूज करना है। आपको इस पर टैप करना है और करना है स्टार्ट। जी पी एस आपके फोन में ऑन हो जाएगा और फिर आप अपने फोन को साथ में लेकर जो एक्टिविटी है रनिंग वो कर सकते हो। तो यहाँ पे मैप भी शो होता है, टाइम, फिर यहाँ पे अपना कितना डिस्टेंस कवर किया है, कैलोरी कितनी बर्न हुई है, पेस कितना है, स्टेप्स आप कितने चले हो, यहाँ पे शो करता है। इसके अलावा अगर आप इस पे टैप करोगे तो मैप आपको शो करेगा, लाइव मैप। और आपको इसे एंड करने के लिए लॉन्ग प्रेस करना है और फिर करना है स्टॉप, और यहाँ पे आपका जो डिटेल है वो मिल जाएगा कि कितना डिस्टेंस, कितना टाइम और पेस क्या है मैप के साथ। और फिर अगर आपको चेक करना है रिकॉर्ड किया आपने आउटडोर रनिंग कितने टाइम किया था, कितनी बार किया था, तो आपको इस पर टैप करना है, कैलेंडर के आइकन पे टैप करना है, मतलब हिस्ट्री चेक करने के लिए। और ये है कितना डिस्टेंस आपने कवर किया था, क्या डेट को, कौन से टाइम को आपने किया था, कितने टाइम के लिए किया था और आपका पेस कितना था, आप यहाँ पे मैप वाइज देख सकते हो।
तो इसके बाद अगर आप जाओगे आगे है रन और वॉकिंग, तो आप जो भी एक्टिविटी करोगे आपकी वॉच में यहाँ पे शो करता है। और आपको सभी एक्टिविटी को देखना हुआ कि आपने अब तक कौन कौन सी एक्टिविटी की है, तो आपको लुक मोर ट्रेनिंग डेटा इस पर टैप करना है और आपने अब तक जो भी एक्टिविटी की होगी यहाँ पे शो करेंगी। इसके अलावा अगर आपको उससे डिटेल में चेक करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है। आप जान सकते हो कितने टाइम के लिए आपने किया था, स्टेप्स आप कितने चले थे, आपने कितना डिस्टेंस कवर किया था, किलो कैलोरी कितनी बर्न की थी, स्पीड कितनी थी, पेस कितना था, मतलब एक किलोमीटर कवर करने के लिए कितना टाइम लगेगा आपको, एवरेज हार्ट रेट कितना था। इसके अलावा हाईएस्ट हार्ट रेट और लोएस्ट हार्ट रेट कितने बजे था आप देख सकते हो, कितना था, कितने बजे था, और आपका जो हार्ट रेट है कौन से जोन में था, आप इस तरीके से चेक कर सकते हो। दोस्तों ये था ऐप के बारे में। अब हम देखेंगे आपको वॉच में कौन कौन से फीचर्स और सेटिंग्स देखने मिलते हैं। दोस्तों आपको वॉच में मिलती है एक बटन जिसके है दो काम। एक तो आप लॉक कर सकते हो अपनी वॉच को, स्क्रीन ऑफ स्क्रीन ऑन इस तरीके से। और इसके अलावा आप किसी फंक्शन में हो, किसी ऑप्शन में अगर जाते हो तो अगर आपको बैक आना हुआ तो आप इस पर टैप करके बैक आ सकते हो, आप देख सकते हो इस तरीके से। दोस्तों अगर आपको वॉच फेस को चेंज करना हुआ तो आपको लॉन्ग टैप करना है होम पेज पे और फिर स्वाइप करना है इस तरीके से, और जिसे सेट करना है आपको उस पर टैप करना है, वो सेट हो जाएगा। दोस्तों अगर आप होम पेज पे स्वाइप डाउन करोगे तो आपको मिलेगा नोटिफिकेशन का ऑप्शन। आप यहाँ पे एक साथ अपने आठ नोटिफिकेशन देख सकते हो। फिर अगर आप स्वाइप अप करोगे तो यह है कंट्रोल सेंटर, इसमें आपको कनेक्शन स्टेटस मिलता है, बैटरी लेवल परसेंट में नहीं लेकिन ग्राफिक वाइज शो करती है, टाइम शो करता है। यहाँ से आप डी एन डी एक्टिवेट कर सकते हो। डी एन डी अगर आप ऑन करोगे तो आपकी वॉच में कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएंगी, वाइब्रेशन नहीं होगा, तो आप इसे यूज कर सकते हो अगर करना हुआ तो। फिर आगे है ब्राइटनेस का ऑप्शन, तो यहाँ पे है चार लेवल, एक होता है जीरो, तो ये है जीरो, फिर ये है वन, टू और थ्री। फिर ये है फाइंड my phone. अगर आपने अपने फोन को कहीं पे मिसप्लेस कर दिया है, आपको अगर ढूंढना हुआ आपके फोन को, अगर आपका फोन वाइब्रेट मोड पे भी है, साइलेंट पे भी है, फिर भी आप उसे रिंग कर सकते हो, तो इसे कहते हैं फाइंड my phone. आपको वापस इस पे टैप करना है और इसे स्टॉप करने के लिए टैप करिए, ये स्टॉप हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने फोन को रिंग करके ढूंढ सकते हो। फिर होता है आगे सेटिंग्स का ऑप्शन, तो आप अगर इस पर टैप करोगे तो सबसे पहला ऑप्शन है डायल का, तो आप यहां से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो इस तरीके से, आप देख सकते हो। और फिर उसके आगे होता है ब्राइटनेस का ऑप्शन, तो आप यहां से भी ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो, जीरो, वन, टू और थ्री। फिर यह है about, power off, switch off कर सकते हो, रिसेट कर सकते हो और अपनी वॉच को रिस्टार्ट भी कर सकते हो। इतने ऑप्शन आपको मिलते हैं सेटिंग्स में। दोस्तों आप बैक दो तरीके से आ सकते हो, एक तो आप बटन के जरिए बैक आ सकते हो, या फिर अगर आपको बैक आना हुआ तो आप जो जेस्चर है इसे भी यूज कर सकते हो। इस तरीके से आप देख सकते हो, आपको राइट स्वाइप करना है और राइट स्वाइप करके आप बैक आ सकते हो इस तरीके से। दोस्तों फिर जैसे आप होम पेज पे राइट स्वाइप करोगे तो ये है एक्टिविटी पेज, जिसमें आप देख सकते हो आज के स्टेप्स, फिर मैक्सिमम मिनिमम कितने स्टेप्स लिए थे आपने। स्वाइप अप करोगे तो आपने कितनी किलो कैलोरी बर्न की है, कितना डिस्टेंस कवर किया है, ग्राफ वाइज शो करता है। ये है आज का डेटा। फिर जैसे आप स्वाइप राइट करोगे इसके आगे है स्लीप डेटा, जिसमें आप कितने घंटे सोए थे, लाइट स्लीप डीप स्लीप कितने घंटे के लिए थी। स्वाइप अप करोगे तो आप कितने बजे से लेकर कितने बजे तक सोए थे उसका ग्राफ यहाँ पे शो करता है। फिर इसके आगे है हार्ट रेट, तो आप यहाँ से हार्ट रेट मेजर कर सकते हो। आपने अब तक जितना भी मेजर किया होगा मैक्सिमम मिनिमम कितना था यहाँ पे शो करता है। फिर उसके नीचे जाओगे तो कौन से जोन में आपका हार्ट रेट था, और यहाँ पे आपको मिलता है ग्राफ वाइज डेटा, हालांकि यहाँ पे अभी तक अपडेट हुआ नहीं है। फिर इसके आगे शो करता है एस पी ओ टू, आप अपना ब्लड ऑक्सीजन मेजर कर सकते हो, तो मैक्सिमम मिनिमम शो करता है। स्वाइप अप करने पर आप आपने सात टाइम जो मेजर किया था उसका रिकॉर्ड यहाँ पे शो करता है ग्राफ वाइज। फिर इसके आगे अगर जाओगे तो ये है वेदर इन्फो, तो करंट अभी कितना है, हाईएस्ट लोएस्ट कितना होगा आज के लिए और अगले छह दिन के लिए हाईएस्ट लोएस्ट शो करता है। मतलब टोटल आप सात दिन का वेदर इन्फो देख सकते हो यहाँ पे। और फिर आगे होता है ये होम पेज। लेकिन अगर आप स्वाइप लेफ्ट करोगे तो आपको मिलता है यहाँ पे मेनू, मेन मेनू। तो इसमें पहला होता है नॉइस हेल्थ, अगर आप इस पर टैप करोगे तो यहाँ पे होता है एक्टिविटी का पेज जो हम देख चुके हैं ऑलरेडी। फिर इसके बाद होता है हार्ट रेट जो हम देख चुके हैं, स्लीप डेटा और ब्लड ऑक्सीजन। तो आप जो हेल्थ रिलेटेड जो भी ऑप्शन है यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो नॉइस हेल्थ में। फिर आगे है स्पोर्ट्स मोड, अगर आपको वर्कआउट करना हो तो आप यहाँ से कर सकते हो, जिसमें आपको मिलेंगे running, walking, cycling, hiking, climbing, treadmill, spinning, yoga और फिटनेस। अगर आपको किसी को स्टार्ट करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है, टाइमर होगा तीन सेकंड का और इस तरीके से स्टार्ट होगा। टाइम शो करेगा सबसे पहले, डिस्टेंस फिर शो करेगा कितने स्टेप्स आपने लिए हैं, आपकी किलो कैलोरी कितनी बर्न हुई है, हार्ट रेट कितना है आपका यहाँ पे मेजर होता है। और आप अगर स्वाइप करोगे तो इसे पॉज कर सकते हो या फिर एंड कर सकते हो। तो आप एंड करोगे इस तरीके से और ये एंड हो जाएगा, लेकिन आपको मिनिमम एक मिनट करना है। एक मिनट से कम करोगे तो रिकॉर्ड में ये शो नहीं करेगा। तो इस तरीके से आप इसे स्टार्ट और एंड कर सकते हो। फिर आगे होता है मैसेज, तो आप यहाँ पे भी मैसेज को चेक कर सकते हो। फिर आगे है नॉइस बस का ऑप्शन, जिसमें आप जो कॉलिंग का फंक्शन है उसे यूज कर सकते हो। इसमें आपको मिलेंगे तीन option, recent call, dial pad और कॉन्टैक्ट। रिसेंट कॉल में आपने जो भी कॉल्स किए थे लास्ट टाइम वो शो करेंगे, केवल पांच ही शो करते हैं, उससे ज्यादा शो नहीं करते। तो आप लास्ट टाइम जो पांच कॉल है वो चेक कर सकते हो। फिर आगे होता है डायल पैड, तो आप यहाँ से कोई भी नंबर डायल कर सकते हो और उसे कॉल कर सकते हो। इस तरीके से कॉल हो जाएगा, आप देख सकते हो।
Hello
फिर आगे होता है कॉन्टैक्ट का ऑप्शन, जैसे हमने देखा ऐप में कि आप अपने कोई भी आठ फेवरेट कॉन्टैक्ट को ऐड कर सकते हो, उससे ज्यादा ऐड नहीं कर सकते। तो उस पर आप अगर टैप करोगे तो आपने जो भी ऐड किए कॉन्टैक्ट यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर इनमें से किसी को भी कॉल करना हो तो आपको उस पर टैप करना है और आप उसे कॉल कर सकते हो। फिर इसके आगे है वेदर का ऑप्शन जो हम देख चुके हैं। फिर इसके आगे कैमरा, तो आप यहाँ से कैमरा शटर को ओपन कर सकते हो। आपको इस पर टैप करना है, आपके फोन में कैमरा ओपन होगा। आप इस पर टैप करके या फिर शेक करके फोटो को कैप्चर कर सकते हो। तो ये फोटो कैप्चर हो चुकी है। आप इस तरीके से शेक भी करोगे तो भी फोटो कैप्चर हो जाती है, आप देख सकते हो। फिर आगे है म्यूजिक कंट्रोल, तो आप यहाँ से म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हो। प्ले कीजिए, pause, play, next, previous. Song का टाइटल आपको शो करेगा, लेकिन आप यहाँ से वॉल्यूम को अप डाउन नहीं कर सकते। फिर आगे स्टॉप वॉच, तो आप यहाँ से स्टॉप वॉच का यूज कर सकते हो, लेकिन इसमें आपको लैप देने का ऑप्शन नहीं मिलता। आप केवल पॉज या फिर रिज्यूम इस तरीके से कर सकते हो, आप देख सकते हो। फिर आपको करना है एंड। फिर आगे है अलार्म का ऑप्शन, तो आप यहाँ पे अलार्म को चेक कर सकते हो। जो आपने सेट किया है अपने ऐप में तीन अलार्म को आप चेक कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे आप अलार्म को एडिट नहीं कर सकते और ऑन ऑफ भी नहीं कर सकते। एडिट करना हो, ऑन ऑफ करना हो तो आपको अपने ऐप से ही करना पड़ेगा। फिर आगे है टाइमर का ऑप्शन, तो आप यहाँ पे एक मिनट या फिर मैक्सिमम दो घंटे तक का जो टाइमर है उसे सेट कर सकते हो। उससे ज्यादा आप टाइमर कस्टम तरीके से सेट नहीं कर सकते, तो आपको उस पर टैप करना है और टाइमर ये स्टार्ट हो जाएगा। और फिर आगे है फाइंड my phone, जो हम देख चुके हैं, इस तरीके से आपको यूज करना है। फिर आगे है ब्रीथ एक्सरसाइज, तो आप यहाँ पे ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकते हो। आपको टाइम सेट करना है एक मिनट या दो मिनट, फिर आपको स्टार्ट करना है और फिर आपको इनहेल एक्सहेल करना है, जैसे ये ग्राफिक्स शो कर रहा है उस तरीके से। एंड करिए इसे। और आगे है गेम्स, तो आप गेम्स यहाँ पे प्ले कर सकते हो। दो गेम्स दिए गए हैं, फ्लोपी बर्ड और हैमस्टर। फिर आगे है ए आई ओ एस का ऑप्शन, तो आप यहाँ पे अपने फोन में ओके गूगल या फिर जो सीरी है उसे ऑन कर सकते हो। तो मान लो आपका फोन लॉक है और आपको फिर कुछ असिस्टेंट से करवाना है तो आप उस पर टैप कीजिए। फिर आपको इस पर टैप करना है और पास में जाकर बोलना है जो भी आपको बोलना है वो। How is the weather today?
It'll be sunny, with a high of thirty-two and a low of seventeen.
Open gallery,
Okay.
open phone app,
Okay.
open music.
Opening Ghana.
दोस्तों अगर आपको अपनी वॉच को स्विच ऑफ करना हुआ तो आपको लॉन्ग प्रेस करना है और आपको मिलेगा ऑप्शन स्विच ऑफ का। आप देख सकते हो, आपको टिक पे टैप करना है और आपकी जो वॉच होगी वो स्विच ऑफ हो जाएगी। दोस्तों अब देखते हैं आपको किस तरीके से अपनी वॉच की वारंटी को एक्टिवेट करना है। तो आपको ब्राउजर को ओपन करना है। ब्राउजर में इस एड्रेस को टाइप करना है bit dot L Y slash noise warranty. इस पे आपको टैप करना है। फिर ये पेज ओपन होगा, आपको नीचे आना है। तो ये रहा आपको अपना full name, email address, mobile number, आपने कहाँ से परचेस किया है, तो मैंने किया है अमेज़न से, तो आप चूज करिए आपने जहाँ से किया है वहां से। फिर आपको अपना प्रोडक्ट यहाँ पे सर्च करना है। तो ये है आइकन बज, ये रहा colorfit icon buzz, उसे सिलेक्ट कीजिए। फिर ऑर्डर नंबर, आपके इनवॉइस पे अमेज़न या फ्लिपकार्ट पे इनवॉइस पे जो भी नंबर होगा ऑर्डर नंबर, उसे यहाँ पे एंटर करना है। और सीरियल नंबर आपको बॉक्स में मिलेगा। सीरियल नंबर एक लेटर से स्टार्ट होता है, जैसे ये एस डब्ल्यू, ये है सीरियल नंबर। आपको ये वाला नंबर यहाँ पे एंटर करना है और करना है रजिस्टर now. उसके बाद आपकी वॉच की वारंटी एक्टिवेट हो जाएगी। दोस्तों तो ये थे वो फीचर्स जो आपको देखने मिलते हैं इस वॉच में। अब कौन से फीचर्स इसमें दिए गए हैं, कौन से फीचर्स मिसिंग है, वो आपको पता चल गया होगा। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।